Hello everyone, good morning, very very good morning, happy Sunday, happy Sunday morning to all of you. और बच्चों, आप लोगों ने इसमें बहुत ही बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है, काफ़ी ह्यूज नंबर में you have participated. Heartfelt thanks to all of you हम पर बार बार ट्रस्ट करने के लिए, हमारी टेस्ट सीरीज को सफल बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं टॉपर्स के नाम बता दूं। Anurag Maurya, he has secured 100% marks, first rank. Shubham 100% marks, second rank. Utkarsh Gupta 100%, third rank. Ratnesh Kumar Verma fourth rank. इसके अलावा फिफ्थ रैंक अनुज गुप्ता। ये पूरा रिजल्ट आपको टेलीग्राम पर शेयर हो जाएगा, ऐप पर भी अवेलेबल है और इसका आगे के शेड्यूल हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, टेलीग्राम पर भी है और ऐप पर भी ये अवेलेबल है। और ये test series totally free of cost है, मतलब आपको कुछ भी पे नहीं करना है, सिर्फ हमारा ऐप डाउनलोड करिए। और ये शेड्यूल रात में 10 बजे इसका टेस्ट होता है, शेड्यूल आपको पूरा टेलीग्राम वगैरह पे अवेलेबल हो जाएगा। ये पूरा रिजल्ट आपको मिल जाएगा ऐप पर और टेलीग्राम पर। ये टोटल रिजल्ट है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने भी दिया है ये सब। और इसके अलावा प्राइजेस भी हैं और टॉप 20 स्टूडेंट्स जो एवरेज टॉप 20 स्टूडेंट्स होंगे पूरी टेस्ट सीरीज़ में, संभव टेस्ट सीरीज़ में, उनके लिए हमारे mentor doctor S P Singh sir की तरफ से एक प्राइज़ है। स्कोर बूस्टर टेस्ट सीरीज़ जो हमारी शुरू होने वाली है, नई test series just counselling start होगी, उसके बाद वो टेस्ट सीरीज शुरू होनी है। तो वो टॉप 20 स्टूडेंट्स जो एवरेज टॉपर होंगे, सारे टेस्ट में मिला करके जो टॉपर होंगे, उनके लिए वो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। तो ये सब हमारे mentor doctor S P Singh sir की तरफ से इंसेंटिव्स हैं ताकि आप लोग मोटिवेटेड रहें और प्रैक्टिस लगातार अपनी जारी रखें, क्योंकि continuity is the only key to success. Hard work तो आप लोग कर ही रहे हो, इंटेलिजेंट भी हो, बस कंटिन्यूटी के साथ लगे रहिए। तो चलिए अब हम लोग इसका डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Good morning all of you, good morning Alam Sohaib, good morning Shivam, Pooja Chauhan good morning, Shreyam Yadav very good morning, Vaibhav good morning, Kamini good morning, Talat Bari good morning, Yes, you have to solve these questions in 10 minutes. Now first question, select the correct statement. Family comprises a group of related order which has more characters in common. आपको इसमें बताना है correct statement. Plant families like Convolvulaceae, Solanaceae are included in the order Polemoniales, mainly based on the floral characters. Biological names are generally in Greek and printed in italics. Triticum aestivum comes under the phylum Angiospermae. Yes, correct. Kamini D नहीं होगा, डी ऑप्शन में फाइलम लिखा हुआ है और प्लांट्स के लिए डिवीजन यूज किया जाता है, प्लांट्स के लिए डिवीजन, तो ये ऑप्शन आपका इनकरेक्ट हो गया। Biological names are in Latin not in Greek. अगर हैंड रिटन होगा तब ये इटैलिक्स, हैंड रिटन होगा तो सेपरेटली अंडरलाइन होगा, प्रिंटेड होगा तो इटैलिक्स में होगा। ये सही है, बट ये ग्रीक में नहीं होना चाहिए था। ये पॉलीमोनियल्स, ऑर्डर पॉलीमोनियल्स, ये ऑप्शन सही है। Family comprises a group of related order नहीं, जेनरा होना चाहिए था, which has less characters in common. तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन भी आपका इनकरेक्ट हो गया, only second option is correct. Yes, very good Monu Kaushik, Sonali Verma very good, yes Jaydev Ghosh correct, correct, Jai Kumar. Telegram का नेम अभी आपको शेयर किया जा रहा है, टेलीग्राम का नेम शेयर कर दूं। Yes Shailaja Pandey correct, Aishwarya Singh correct. तो now next question, how many statements are incorrect. यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स पूछे गए विद रेफरेंस टू स्पोरोजोन्स। स्पोरोजोन्स जो प्रोटोजोआ का ग्रुप है उसके बारे में कौन से स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट है। नॉन पैरासाइट है, locomotory organelle is flagella, malaria causing vector belongs to sporozoans, nuclear membrane present. तो कितने इनकरेक्ट हैं इसमें? Yes, very good, very good, yes stubborn girl correct, Jaydev Ghosh correct, Shailaja correct, yes Monu Kaushik correct, Sonam Yadav correct, Faizan Siddiqui correct, Kamini correct, yes correct, all of you correct. Yes, second is C. तीन ऑप्शंस यहाँ पे गलत हैं। ये ऑल आर पैरासाइट, स्पोरोजोन्स जो होते हैं सारे के सारे पैरासाइट्स हैं। लोकोमोटरी ऑर्गन यहाँ पे एब्सेंट होता है, locomotory organelle is absent, flagella नहीं। मलेरिया कॉजिंग वेक्टर, वेक्टर नहीं, मलेरिया कॉजिंग एजेंट होना चाहिए था। वेक्टर क्या है इसका? मलेरिया का वेक्टर है फीमेल एनाफिलीज और ये बिलोंग करेगा फाइलम आर्थ्रोपोडा को।
तो ये वाला ऑप्शन भी आपका इनकरेक्ट हो गया। और ये चूंकि यूकैरियोटिक है तो nuclear membrane is present, this option is correct. तो only one option is correct, rest three are incorrect, so that's why your answer is third correct. Yes Anshika. Now next question, which of the following group is of the same family? कौन सा ग्रुप सेम फैमिली को बिलोंग करता है? Lion, tiger, dog, Solanum, petunia, hibiscus, dog, cat, leopard, Solanum, dhatura and petunia. Same family किसकी है? Yes, very good Parth. Yes Sonam Yadav, Shailaja Pandey. Parth हमारा फाउंडेशन बैच का स्टूडेंट है, very good Parth. Yes Anshika, very good. Anshika is also foundation batch, correct. Yes, very good. Chinmay Lanka, I am fine. Yes, Solanum, dhatura and petunia, ये तीन जो है, ये चार, ये तीन जो है, ये family Solanaceae, they belong to family Solanaceae. Lion, tiger and dog, they belong to different family. Dog की फैमिली क्या है? Family of dog is, dog की फैमिली क्या है? डॉग की family, yes yes yes, correct, Canidae, correct. और lion, tiger and cat, lion, tiger, leopard and cat, they belong to same genera और different genera? Lion, tiger, cat, leopard, dog, they belong to same genera और डिफरेंट जेनरा? ये सेम जेनरा को बिलोंग करेंगे या डिफरेंट जेनरा को? Yes, correct, different genera. Question number fourth, in fungi sexual reproduction is by which spore? Fungi में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कौन से स्पोर से होगा? The spores which will participate sexual reproduction. Yes, correct, fourth is D, correct. Ascospores, basidiospores and oospores, these are sex spores, sexual spores. Question number fifth, which one of the following is common to multicellular fungi, filamentous algae and protonema of mosses? इन तीनों में क्या कॉमन है? Members of kingdom Plantae, mode of nutrition, multiplication by fragmentation and diplontic life cycle.
Yes, correct, correct. Kirti Singh, Faizan, Shivam, yes, Monu Kaushik, Kamini, Parth, yes, Alam Soeb, yes, Harshvardhan, yes, Anshika, correct. Multiplication by fragmentation, this is common. Bryophyta में लाइफ साइकिल कैसी है? ब्रायोफाइट्स में life cycle, life cycle in bryophytes is कैसी होगी? Life cycle in bryophytes is, yes, Bryophyta में, yes Parth correct, Anshika correct, yes Shailaja correct, yes haplodiplontic, haplodiplontic, this is haplodiplontic, haplodiplontic. और टेरिडोफाइटा में भी हैप्लोडिप्लॉन्टिक। डिफरेंस क्या है? टेरिडोफाइटा में भी haplodiplontic, what is the difference? Difference क्या है दोनों में? दोनों में डिफरेंस क्या है? Good Krishna Gupta, yes Anshika, very good. Difference is in dominance stages. तो यहाँ पर हम टेरिडोफाइटा में सैप्रोफाइट ये डोमिनेंट होगा और यहाँ पर गैमेटोफाइट डोमिनेंट है। ब्रायोफाइटा में गैमेटोफाइट डोमिनेंट और यहाँ पर saprophyte. Next question, class of alga which show the form and size of thallus is highly variable, structure of chloroplast is variable, all types of sexual reproduction is found. Question number 6. Yes, correct, correct. तो Chlorophyceae, Chlorophyceae, chloroplast, ribbon shape chloroplast किस मेंबर में? Ribbon shape chloroplast is present in which member? Ribbon shape, yes Krishna correct, yes Imran correct, Monu Kaushik correct, yes Anshika correct, Harshvardhan correct, Shivam correct. Spirogyra, Spirogyra में ribbon shape, cup shape, cup shape किसमें? कप शेप, गर्डल शेप, ये सब क्लोरोफाइसी के मेंबर्स में है। कप शेप किसमें है? Cup shape chloroplast is present in, yes Chlamydomonas, correct, Chlamydomonas. And girdle shape, girdle shape, yes Shivam, stubborn girl correct, Talat Bari correct, Mohammad Azam Azeem correct, yes Faizan correct, Yes, girdle shape in Ulothrix. Ul-, Ulothrix Spirogyra ये कैसे हैं? फिलामेंटस। कॉलोनियल, कॉलोनियल का एग्जाम्पल क्लोरोफाइसी में कॉलोनियल फॉर्म का एग्जाम्पल, कॉलोनियल का example. Yes stubborn girl, Talat Bari correct, Om Lakshmi correct, yes doctor Krishna Gupta correct, Mohammad correct, Anshika correct, Preeti correct, yes Volvox. और वॉल्वॉक्स कैसा कॉलोनी है, मोटाइल या इमोटाइल? इज इट मोटाइल और इमोटाइल? मोटाइल है या इमोटाइल है? वॉल्वॉक्स इज मोटाइल और immotile? Yes, very good Anshika, it is motile, correct, very good. Next question seventh, go through the following statements. Starch containing bodies called pyrenoids are found in the cytoplasm of the green alga. Green algae have a rigid cell wall made up of an inner layer of cellulose and outer layer pectose. Asexual reproduction in most brown algae is by zoospores that have two equal laterally attached flagella. In bryophytes, female sex organ called archegonium is flask-shaped and produces a single egg. Which one of these are correct? Yes, correct. It is C, second and fourth. Green algae have a rigid cell wall made up of an inner layer of cellulose and bryophytes में female sex organ archegonium है, flower shape है. Starch, uh, containing bodies called pyrenoids are found in the cytoplasm. ये cytoplasm में नहीं, chloroplast में present होंगी, क्लोरोफाइसी के मेंबर्स में ये पायरिनॉइड्स। और यहाँ पर ये इक्वल नहीं, अनइक्वल है, दिस इज अनइक्वल। तो आप लोगों का आंसर सही है, this is third, second and fourth. Now question number 8, examine the figure given below and select the right option giving all the four parts A, B, C and D correctly. तो ये डायग्राम पहले तो किसका है? इज इट लिवरवॉर्ट्स और मॉसेस? किस ग्रुप को बिलोंग करेगा ये डायग्राम? यस, किस ग्रुप का है, किस प्लांट ग्रुप को? Yes Preeti correct, Marchantia, Harshvardhan correct, Marchantia, liverworts correct, Anshika, Shailaja correct, Preeti correct, yes stubborn girl correct. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो this is N three D O four, A is N three D O four, N three D O four, This is B. B is male thallus. C, C is gemma cup and D is rhizoids. So correct, correct answer is fourth. Gemma cup is receptacle. Gemma cup में प्रोड्यूस होंगे जेमी, और जेमी कैसे हैं? ये multicellular asexual buds, multicellular asexual buds. Colour कैसा है इसका? ग्रीन है या non green? Is it green और non green in colour? Colour कैसा है इनका? जेमी का कलर कैसा होगा? Yes, Anjul Kashyap, very good. Anjul is also a foundation batch, giving correct answers. Very good Anjul. Yes, green, correct. Talat Bari, correct. Yes, green multicellular asexual buds. और यहाँ पर मार्केंशिया में एसेक्सुअल बड्स के अलावा एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कौन सा है? Another asexual mode of reproduction, another means of asexual reproduction in Marchantia, liverworts. ये जेमी के अलावा और कौन सा है? Yes Preeti, very good. Fragmentation, correct. Fragmentation, correct, very good. Question number 9th. Red algae differ from the green algae and brown algae in having no chlorophyll A, no differentiated cell, no phycocyanin within their cells, no flagellated stage in their life cycle. तो रेड एल्गी रोडोफाइसी और brown algae Phaeophyceae, difference, uh, green algae Chlorophyceae, difference क्या होगा? Yes, very good, very good. Motile stages are all together absent in Rhodophyceae. Motile stages absent होंगी, इस वजह से ये क्लोरोफाइसी और फियोफाइसी दोनों में ही मोटाइल स्टेजेस प्रेजेंट है। क्लोरोफिल ए दोनों में ही, तीनों में प्रेजेंट होगा, डिफरेंशिएटेड सेल्स भी प्रेजेंट होंगी। फाइकोसाइनिन रेड एल्गी में प्रेजेंट है, फाइकोबाइलिन्स, फाइकोबाइलिन्स, और ये दो तरीके के कौन कौन से, फाइकोएरिथ्रिन एंड फाइकोसाइनिन, ये दोनों प्रेजेंट होते हैं रेड एल्गी में। Correct. Question number 10, consider the following statements regarding Marchantia. Marchantia के संबंध में करेक्ट, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Is dioecious, possess antheridiophores and archegoniophores, lacks foot and seta in its sporophyte, is heterosporous in nature. Third नहीं होगा। Question number 10, टेन का क्या होगा? Yes Harshvardhan, Hardesh correct, Hardesh Bhadauria, Parth Kakkar correct, yes Shailja correct, Parth yes, Rajiv Kumar yes. तो यहाँ पर डायोशियस मेल और फीमेल थैलस अलग अलग है, एंथ्रीडियोफोर्स और आर्किगोनियोफोर्स अलग अलग थैलस पे, इसलिए ये यूनिसेक्सुअल, डायोशियस मतलब यूनिसेक्सुअल। Possess antheridiophores and archegoniophores, ये भी करेक्ट है। लैक्स फुट एंड सीटा, ये फुट एंड सीटा लैक नहीं होगा, प्रेजेंट होगा। इज हेट्रोस्पोरस, हेट्रोस्पोरस नहीं होमोस्पोरस है। तो करेक्ट आंसर हुआ यहाँ पर फर्स्ट। अगर बोला जाए all bryophytes are homosporous, is it true और false? All bryophytes are homosporous, is it true और false? All bryophytes are homosporous, is it true और फॉल्स? यस, वेरी गुड तलत बारी, सही है ये statement. All bryophytes are homosporous, ये सही है। Question number eleventh, which of the following is a wrong combination? यहाँ पर रॉन्ग कॉम्बिनेशन पूछा गया है। Haploid endosperm, archegonia present but antheridium absent, triploid endosperm, endosperm की प्लॉइडी थ्री एन है और seven celled female gametophyte called embryo sac, ये एंजियोस्पर्म में प्रेजेंट है। Embryo stage absent, reproduction by spores, algae, gametophyte independent, biflagellated antheridium, reproduction by accessory spores, mosses. Yes correct. यहाँ पर एंथ्रीडियम, एंथ्रोजॉइड, बाइफ्लैजिलेटेड एंथ्रोजॉइड, ये ऑप्शन यहाँ पर इनकरेक्ट है। एल्गी में मियोसिस कैसी होगी? स्पोरिक, जाइगोटिक, गैमेटिक, किस टाइप की मियोसिस है एल्गी में? Type of meiosis in algae, type of meiosis present in algae is, yes Vaibhav correct, yes zygotic correct, yes Jayashree correct, Faizan correct, Ashutosh Saroj correct, stubborn girl correct, Mrityunjay correct, yes zygotic meiosis, इसीलिए यहाँ पर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होगा, जाइगोटिक मियोसिस प्रेजेंट होगी। और seven celled female gametophyte angiosperm में बनने के लिए कितनी मियोसिस और कितने mitosis? Number of meiosis and number of mitosis required to produce, number of meiosis and number of mitosis required to produce seven celled female gametophyte. Seven celled female gametophyte produce करने के लिए कितने नंबर ऑफ मियोसिस और माइटोसिस?
Yes, correct Shivam, correct. तो एक मियोसिस से फंक्शनल मेगास्पोर बनेगा और उसमें जब माइटोसिस होंगी तीन तो आठ से सेवन सेल्ड, एट न्यूक्लिएट, आठ न्यूक्लियस बन जाएँगे। तो one and three correct. Next question, go through the following statement. The gametophytic structure which develops from a spore is called protonema, while a protonema which develops from the parts of plants other than a spore is called secondary protonema. Zoospores are absent in bryophyta. Pteridophyte, the gametophyte is nutritionally dependent upon. Sex organs are always unicellular in gymno. Question number 12. Yes, correct, Jayashree, Monu Kaushik. Yes, 1 and 2 is correct. First is correct, gametophytic structure which develops from a spore, जो स्पोर से डायरेक्ट डेवलप होगा दैट इज प्रोटोनीमा. और zoospores are absent in bryophyta, this is also correct. In pteridophyte the gametophyte is nutritionally dependent, ये डिपेंडेंट नहीं है, ये इंडिपेंडेंट है। टेरिडोफाइटा फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट्स हैं जहां पर गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों इंडिपेंडेंट है। Sex organs are always multicellular, unicellular नहीं होगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हुआ first. Now we move to next question 13. Beginning with germination of a moss spore, what is the sequence of a structure that develop after germination? तो स्पोर जब जर्मिनेट होगा तो उसके बाद सीक्वेंस क्या होगा स्ट्रक्चर्स का जो जर्मिनेशन के बाद होगा। तो स्पोर से डायरेक्ट क्या बनता है? प्रोटोनीमा। स्पोर से क्या बनेगा? स्पोर जब जर्मिनेट होंगे तो क्या बनेगा? प्रोटोनीमा। प्रोटोनीमा से फिर सेकेंडरी इज लीफी स्टेज, दोनों गैमेटोफिटिक स्टेजेस हैं, लीफी स्टेज, और leafy stage will produce gametes, gametophyte will produce gametes, और गैमीट्स जब फ्यूज होंगे तो क्या बनेगा? जाइगोट। जाइगोट फर्दर डेवलप होकर के एम्ब्रियो और स्पोरोफाइट। तो correct answer will be fourth. Yes, very good, very good, it is fourth. Now question number 14, Polytrichum is a bryophyte since it does not have. तो इसमें क्या क्या एब्सेंट होगा? वैस्कुलर टिश्यू एब्सेंट होगा, रूट्स एब्सेंट होंगे, इंडिपेंडेंट स्पोरोफाइट होगा, सीड्स। Question number 14, Yes, correct Vaibhav. Yes, yes Ashutosh Saroj correct, stubborn girl correct, Shailaja correct, Rajiv Kumar correct, Anshika Sharma correct, Jayashree correct, yes Rajiv, yes Aishwarya Singh correct, Pooja Chauhan, Parth, yes all, all of these will be absent. अच्छा, रूट्स की प्लॉइडी क्या होगी? Ploidy of roots will be, अगर पूछा जाए रूट्स की प्लॉइडी क्या होगी, what will be the ploidy of roots? Yes Harshvardhan correct, Vaibhav correct, Shivam correct, yes Preeti, yes it is 2n। Sporophyte में प्रेजेंट होगा रूट्स, गैमेटोफाइट में प्रेजेंट होंगे rhizoids. Rhizoids are associated with gametophytic structure, तो ये एन होगा, rhizoids, roots is 2n। Question number 15, consider the following pigments, chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, carotenes, D, xanthophyll. The characteristic photosynthetic pigment present in chlorophyceae would include. तो किसमें पूछा गया है? क्लोरोफाइसी, एल्गी का क्लास क्लोरोफाइसी, इसमें कौन-कौन से पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे? क्वेश्चन नंबर 15। अंशवानी, जो भी आपके डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ दो। क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होगा, क्लोरोफिल बी प्रेजेंट होगा, कैरोटीन्स प्रेजेंट होंगे, ज़ैंथोफिल, कैरोटीनॉइड्स, ये क्या कहलाते हैं? Carotenoids. Carotenoids include carotene and xanthophyll. 1, 2, 4 and 6. Question number 15. Yes, 1, 2, 4 and 6. Chlorophyll C is present in, chlorophyll C किस क्लास में प्रेजेंट है? Chlorophyll C is present in which class of algae? Algae की किस क्लास में क्लोरोफिल सी प्रेजेंट है? Yes, very good Pratibha, very good Monu Kaushik. Yes, chlorophyll C present in Phaeophyceae, brown algae, Phaeophyceae. Cyanobacteria, cyanobacteria is having chlorophyll कौन सा? Cyanobacteria is having chlorophyll. Yes Jayashree. 25 questions. Chlorophyll A.
ये हमारी नई टेस्ट सीरीज शुरू हुई है संभव से सफलता तक, और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये ऐप पर सिर्फ आपको टेस्ट देना है। ये रात में 10 बजे टेस्ट होगा, नेक्स्ट डे एट 11 ए एम इसका डिस्कशन होगा इन क्वेश्चंस का, और इस पे प्राइजेस भी आपको दिए जाएँगे। हमारी जो नई टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है स्कोर बूस्टर टेस्ट सीरीज, उसमें टॉप 20 जो एवरेज टॉपर होंगे पूरी टेस्ट सीरीज में मिला करके उनके लिए ये free होगी। तो जो भी टेस्ट आप लोग दे रहे हैं रेगुलर दीजिए ताकि आपको उसका बेनिफिट भी मिले। यस करेक्ट। तो all the organism are homosporous, sphagnum, Pteris and Adiantum. Adiantum belongs to which class of Pteridophyta? Pteridophyta की किस क्लास को बिलोंग करेगा एडिएंटम? हर्षवर्धन, जैसे ही Counselling स्टार्ट होगी उसके तुरंत बाद ये स्टार्ट हो जाएगी score booster test series. Yes correct. Pteropsida, Dryopteris, Pteris and Adiantum, these belongs to. तो mostly pteridophytes are, mostly pteridophytes are homosporous और हेट्रोस्पोरस। अगर बोला जाए मोस्टली टेरिडोफाइट्स आर होमोस्पोरस और हेट्रोस्पोरस, किस तरह के हैं ये? मोस्टली टेरिडोफाइट्स आर होमोस्पोरस और हेट्रोस्पोरस। मोस्टली टेरिडोफाइट्स कैसे हैं? Yes very good, mostly they are homosporous, very good. Mostly homosporous हैं। हेट्रोस्पोरस में Selaginella, Salvinia, Azolla, Isoetes and Marsilea, ये कुछ जेनरा हैं जो हेट्रोस्पोरस हैं। Given are a few statements. Male and female gametophyte have independent existence. They are the first terrestrial land plants with vascular tissues. Cones are present. किस में होंगे ये? कौन सा? फ्यूनेरिया में, पाइनस में, साइकस में, इक्विसिटम में। मेल और female have independent existence, gametophyte. They are the first terrestrial land plants with vascular tissue. Cones are present. First terrestrial land plants, cones present है। किस प्लांट के ग्रुप में होंगे? यस, इक्विसिटम के प्लांट के ग्रुप में ये सारे प्रेजेंट होंगे। Question number 18, characteristic of angiosperms which distinguish them from gymnosperms. Characteristic of angiosperms which distinguish them from gymnosperm. Presence of fruits and flowers, zygote and triploid endosperm formed after double fertilization. The pollen tubes enter the embryo sac where two male gametes are discharged. All of the above.
Yes, very good, correct, it is all. Presence of fruits and flowers, zygote and triploid endosperm is formed. Endosperm in gymnosperm is, इसकी प्लॉइडी कैसी है? जिम्नोस्पर्म में इसकी प्लॉइडी कैसी है? और ये प्री फर्टिलाइजेशन है या पोस्ट फर्टिलाइजेशन? ये प्री फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर है या पोस्ट फर्टिलाइजेशन? और प्लॉइडी कैसी है इसकी? जिम्नोस्पर्म में इसकी प्लॉइडी कैसी है? Yes, it is haploid, correct. और प्री फर्टिलाइजेशन, करेक्ट। तो ये प्री फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर है और प्लॉइडी इसकी एन होगी। Question number 19th, which is a correct statement? Nature of coelom is a basis of classification. All members of Animalia are not multicellular. Division of labor starts from Porifera. Annelida shows bilateral symmetry. Question number 19th. Yes, Vaibhav, correct. Parth, correct. Yes, Pratibha, correct. Stubborn girl, correct. Harshvardhan, correct. So nature of coelom is a basis of classification. This is correct. All members of Animalia are multicellular. सारे ही सारे यहाँ पर मल्टीसेलुलर हैं, पोरीफेरा से लेकर के कॉर्डेटा तक। Division of labour starts from Porifera. Annelida shows bilateral symmetry. A, C and D all are correct. Question number 20, which of the following animals have false coelom? Pseudocoelom किसमें प्रेजेंट है? Pseudocoel present in question number 20. Pseudocoel is present in, yes, right. तो Ascaris, filarial worm and hookworm. A, C and B, C and E. B, C and E, correct. Filarial worm से डिजीज होती है फाइलेरियासिस, फाइलेरियासिस, और इसमें लिम्फेटिक वेसल्स का ऑब्स्ट्रक्शन होगा। Is it true और false? Lymphatic vessels are obstructed, is this statement true और फॉल्स? लिम्फेटिक वेसल्स का ऑब्स्ट्रक्शन होगा, यस, करेक्ट, करेक्ट।
Earthworm, clitellum is present in which segments? Clitellum, glandular tissue present in which segment? Thick band of glandular tissue, this is present in which segments? Earthworm के किस सेगमेंट में क्लाइटेलम प्रेजेंट है? Yes, stubborn girl, correct, very good. 14th, 15th and 16th, correct. Hydra, is it polyp और medusa? Hydra is polyp और मेड्यूसा, किस तरह का है ये? हाइड्रा इज पॉलिप और medusa. Yes Vaibhav, correct. Ravi Prakash Gupta correct. Rajiv Kumar correct. Yes Roshan Yadav correct. Preeti correct. Yes polyp correct. Question number 21st. Book gills, book lungs and gills are the respiratory organs of which phylum? ये सब किस फाइलम के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं? Yes, correct. Arthropoda, correct. Arthropoda is the right answer. Arthropoda में लिविंग फॉसिल का example, in phylum Arthropoda living fossil कौन सा है? एनसीईआरटी में दिया हुआ है लिविंग फॉसिल कौन सा है? Yes, Limulus, correct, king crab. Question number 22nd, which is a correct matching set? Which of the following is a correct matching set? A is fourth, brittle star is Ophiura, sea hare, Aplysia, pearl oyster, Pinctada, sea urchin, Echinus. Ambulacral system, ambulacral system या water vascular system, this is present in ambulacral और water vascular system, this is present in, आप लोगों का आंसर सही है, फर्स्ट है, करेक्ट। किसमें प्रेजेंट होगा एम्बुलेक्रल सिस्टम या water vascular system? Yes, correct, Echinodermata, Echinus, sea urchin. Question number 23rd, which of the following is not a true fish? कौन सा ट्रू फिश नहीं है? Hagfish, devil fish, shark, both 1 and 2.
Yes, correct, correct. तो not a true fish. True fish belongs to, true fish belongs to Pisces only, Pisces only. Pisces क्या है? क्लास है या super class? Is it class और सुपर क्लास? क्या है ये? क्लास है या सुपर क्लास है? इज इट क्लास और super class? Pisces. Yes, very good, this is super class. दो सुपर क्लास हैं, Pisces and Tetrapoda. Hagfish, hagfish belongs to, hagfish belongs to which class? Hagfish. Yes, correct, Cyclostomata, correct. Question number 24th, which of the following is a true match? इनमें से ट्रू मैच कौन सा है? Scoliodon bony fish, Clarias bony fish, Exocoetus cartilaginous fish, Pterophyllum fighting fish. Question number 24th. Yes, correct, only B is correct. Clarias magur, this is bony fish. Scoliodon cartilaginous fish, bony fish नहीं है। Exocoetus flying fish, this is bony fish not cartilaginous. और टेरोफाइलम, दिस इज, टेरोफाइलम क्या है? Pterophyllum is, yes, very good stubborn girl, angel fish, correct, angel fish. Fighting fish is betta, betta is fighting fish. Now last question 25th, which is a correct matching set? Correct matching set इसमें से कौन सा है? Chelone, Chelone is turtle, Testudo tortoise, chameleon is tree lizard, Calotes garden lizard. Yes, correct. A is fourth, B is third, C is second and D is first. So we have covered all the questions. Thank you so much. आप लोगों ने इसमें बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट किया। You all have participated in a huge number. और जो लोग अभी टॉप 5 में या टॉप 20 में नहीं आ पाए, बिल्कुल भी हतोत्साहित ना हो।
ये सिर्फ आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए, ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बायो में क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए जा सकें और जिस तरह के क्वेश्चंस मैचिंग और स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस ज़्यादा आ रहे हैं तो वही कोशिश हम लोगों की भी है कि आपको उस तरह के क्वेश्चंस कम समय में प्रैक्टिस करने की आदत डलवाई जाए। So thank you all of you, thank you so much. इसका नेक्स्ट टेस्ट जो है वो फोर्थ ऑफ जनवरी को है, केमिस्ट्री। पूरा शेड्यूल आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम पे, ऐप पर और हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। So thank you all of you, have a great day. मिलेंगे शाम को with another paper discussion of NEET. Welcome Anshika, Kamni welcome, Stubborn girl welcome, Ashutosh Saroj welcome, Anjul Kashyap welcome, Pratibha welcome, Rajiv Kumar welcome, Parth welcome, Ash Dheeraj Kumar. Dheeraj Kumar rank ये ऐप पे अवेलेबल है या फिर टेलीग्राम पर भी शेयर की जाएगी। पूजा चौहान सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पे फोकस्ड रहिए, बाकी हम लोगों का जो टेस्ट सीरीज के डिस्कशंस हैं वो देखते रहिए, रैपिड फायर अटेंड करते रहिए, इतना मोर देन सफिशिएंट है बायो के लिए। Ravi Prakash Gupta welcome, Diksha welcome, take care all of you, have a great day.